वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। प्रस्तुत है गुरु नानक देव जी के जीवन से संबंधित घटना। पंजाब में एक शहर है जिसका नाम है सुल्तानपुर लोधी। 500 वर्ष पहले वहां एक नवाब का शासन था जिसका नाम था दौलत खान लोधी। गुरु नानक के बहनोई यानी उनके जीजा जी, जिनका नाम था जयराम जी, इस नवाब के पास नौकरी करते थे। कुछ दिनों के लिए नानक जी को उन्होंने अपने पास बुला लिया। जब नानक जी सुल्तानपुर पहुंचे तो जयराम जी उन्हें नवाब से मिलाने के लिए ले गए। नवाब ने उन्हें देखा तो देखता ही रह गया। उनका भोला भाला चेहरा, कुछ पाने को व्याकुल आंखें, कुछ बोलते से होंठ, मस्तक पर चमकता हुआ तेज, ये सब देखकर नवाब बहुत प्रभावित हुआ। वह नानक जी से बोला, आप मेरे पास काम करना पसंद करेंगे? हाँ, यदि काम मेरी पसंद का होगा तो करूंगा, उन्होंने कहा। कैसा काम आपको पसंद होगा? नवाब ने पूछा। जिससे बहुत से लोगों का भला हो, नानक जी का उत्तर था। नवाब ने कुछ देर सोचा, फिर बोला, आप हमारे मोदी खाने का काम संभालिए। यहां से अनाज बांटा जाता है, आप यह काम अच्छी तरह कर लेंगे। नानक जी ने यह काम करना स्वीकार कर लिया। वे अपने काम को बहुत अच्छी तरह से करते थे, परंतु जो रसद उन्हें अपने लिए मिलती थी उसे भी वे जरूरतमंदों में बांट देते थे। एक बार नानक जी किसी को रसद तौल रहे थे। अपने तराजू से वे बारह बार तौल चुके। जब तेरहवीं बार तोलने लगे तो मुख से निकला तेरह। अब तेरह का एक मतलब है तेरह यानी थर्टीन, एक और तीन तेरह, और दूसरा मतलब है तेरा अर्थात तुम्हारा यानी परमात्मा का। बस नानक जी की रट तेरह पर ही लग गई। तेरा तेरा कहकर उन्होंने ना जाने कितनी रसद उसे तौल दी। लोगों ने नवाब से शिकायत की कि नानक जी तो मोदी खाने को लुटाए दे रहे हैं, पर जब जांच पड़ताल की गई तो रसद पूरी निकली।